नमस्कार। कोरोना से चल रही इंसानों की जंग के बीच मार्केट में फैल रही अफवाहों का सच लेकर मैं दीक्षा एक बार फिर हाजिर हूं आप सभी के बीच। कोरोना को लेकर मार्केट में कई तरह की अफवाहें फैल रही हैं। उसी में से एक अफवाह ये भी है कि एक 14 साल का बच्चा जिसका नाम abhigya anand है, ये कर्नाटक का रहने वाला है और इस बच्चे ने डेढ़ साल पहले ही अपने यूट्यूब चैनल कॉनसाइंस पर कोरोना को लेकर भविष्यवाणी कर दी थी। पहले इस बच्चे का मजाक बनाया गया, लेकिन अब इसकी बातें सही साबित हो रही है। इसकी भविष्यवाणियां क्या थी वो हम आपको बताते हैं। इस बच्चे ने डेढ़ साल पहले अपने यूट्यूब चैनल कॉनसाइंस पर भविष्यवाणियां कर दी थी कि 2020 में मनुष्य और इंसान के बीच में भयानक जंग होगी, जिसमें पूरी दुनिया त्राहिमाम त्राहिमाम हो जाएगी। 31 अप्रैल 2020 से अचानक इस बीमारी में विस्फोट होगा जिसमें कई देश समा जाएंगे। इसमें वही सुरक्षित रहेगा जो अपने घर में रहेगा, बाकी सब कुछ खत्म हो जाएगा। इस बच्चे ने यह भी भविष्यवाणी की कि 29 मई तक विश्व की 80% आबादी वायरस से ग्रसित हो जाएगी और विश्व की 20% आबादी इसमें खत्म हो जाएगी। 30 मई से इसमें सुधार होने लगेगा और 5 सितंबर तक ये सुधार चलेगा। इस वायरस से आखिरी मौत 10 सितंबर को होगी, उसके बाद ये वायरस पूरी तरह से खत्म हो जाएगा। लेकिन इसके बाद कई देश भूखमरी से ग्रसित हो जाएंगे और चारों ओर लूटपाट मच जाएगी और कई देशों का वर्चस्व खत्म हो जाएगा। इस बच्चे ने यूट्यूब चैनल कॉनसाइंस पर एक और वीडियो शेयर कर ये सारी बातें कही थी। वीडियो में इस बच्चे ने ये भी कहा था कि राम और कृष्ण का नाम लेने से कोरोना खत्म हो जाएगा। ये वीडियो लगभग 20 मिनट 52 सेकंड का है और इस वीडियो को अब तक 50 लाख बार देखा जा चुका है उसी यूट्यूब चैनल पर, और सोशल मीडिया पर ये वीडियो कई तरह से वायरल हो रहा है। इस वीडियो में बच्चे ने जो कहा है वो हम आपको बताते हैं। बच्चे ने कहा कि भारत और पाकिस्तान के बीच जंग होने की 99% तक संभावना है। दूसरी बात बच्चे ने कही कि सोने चांदी के और तेल के दाम बहुत बढ़ेंगे। बच्चे ने यह भी कहा कि मध्य एशिया में अमेरिका और ईरान के बीच जंग छिड़ेगी। आगे ये ये भी कह रहा है कि भारत ऊर्जा का भंडार है, यहाँ ऊर्जा के बहुत पॉइंट हैं, जैसे कि हाथ में एक्यूप्रेशर के पॉइंट होते हैं। ये सारी भविष्यवाणियां abhigya anand ने नवंबर 2019 से लेकर अप्रैल 2020 तक होने के लिए कही थी। लेकिन अगर प्रैक्टिकली इन बातों को देखा जाए तो नवंबर 2019 से अप्रैल 2020 तक दोनों देशों यानी कि भारत और पाकिस्तान के बीच युद्ध वाले हालात कहीं नहीं बने। सीज फायर का उल्लंघन कई बार हुआ, लेकिन ये एक सामान्य स्थिति है जो आम दिनों में भी चलती रहती है।
दूसरी बात, सोने चांदी के भाव और तेल के भाव बढ़ने की कही थी इस बच्चे ने, तो अगर उस पर ध्यान दिया जाए तो सोने चांदी के भाव बढ़ना और तेल के भाव में उतार चढ़ाव आना ये एक सामान्य स्थिति है जो चलती रहती है। वहीं अमेरिका और ईरान के बीच जंग की बात देखी जाए तो ये स्थिति काफ़ी समय से चल रही है, जहां दोनों देशों के बीच जंग को लेकर कई बातें की जा रही है, लेकिन ऐसा कुछ भी कहीं देखा नहीं गया। 2019 की शुरुआत से ही दोनों देशों में खींचतान चल रही है जो अब तक जारी है। लेकिन जब ये वीडियो अपलोड किया गया था उस वक्त भी दोनों देशों में खींचतान चल रही थी। ये एक छोटा सा बालक है जिसने अपने ज्ञान के अनुरूप ये सब बातें कह दी हैं, लेकिन एक तरफ सवाल हमारी मानसिकता का है, जहां पहले इस बच्चे की बात का मजाक बनाया जा रहा था, हंसी उड़ाई जा रही थी, वहीं अब जब कोरोना महामारी तमाम देशों को अपना ग्रास बना चुकी है, देशों में इससे खलबली मची हुई है, तब इस बच्चे के नाम से सोशल मीडिया पर तरह-तरह के मैसेज चलाए जा रहे हैं और ये कहा जा रहा है कि बच्चे की बात सही है। तो पहले मजाक बना देना और फिर परिस्थिति को देखते हुए उन्हीं चीज़ों को वापस भ्रामक तरीके से सोशल मीडिया पर फैलाना, ये कहाँ तक सही है? फिर से वही कहूँगी कि अफवाहों से जरा दूर रहिए और खुद की समझदारी से फैसले लीजिए।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.